Hello students, welcome to this video. और आज दो बड़ी अपडेट लेकर के आया हूँ। दोनों अपडेट्स के लिए मैंने वेट किया। एक अपडेट कल की है, एक अपडेट आज की है। आज की अपडेट ये है कि टेंथ क्लास का बोर्ड रिजल्ट आ चुका है। क्लास टेंथ के अगर रिजल्ट की मैं बात करूँ तो वो आ चुका है। आप डिजी लॉकर पर जाकर के रिजल्ट को देख सकते हैं। कुछ बच्चों का रिजल्ट हो सकता है उतना अच्छा ना आया हो, कुछ बच्चों का रिजल्ट हो सकता है बहुत अच्छा आया हो। जिनका अच्छा नहीं भी है, सीबीएसई ने उनको दूसरा मौका भी दिया है। दूसरा मौका है टर्म टू के एग्जाम्स। और टर्म टू की अगर आप अच्छी तैयारी करते हैं गाइस, तो टर्म टू में आप पहली टर्म के जो भी आपके मार्क्स अच्छे नहीं आए हैं उनको कवर कर सकते हैं। तो दूसरी अपडेट ये है कि कल आपकी डेट शीट एग्जाम शेड्यूल आ चुका है। और क्या है वो एग्जाम शेड्यूल, उसकी बात कर लेते हैं। और सबसे पहले बात करते हैं क्लास ट्वेल्थ टर्म टू का जो एग्जाम शेड्यूल है। और मेजर सब्जेक्ट्स की मैं यहाँ पर बात करूँगा गाइज, तो सेकेंड ऑफ मे को फर्स्ट मेजर पेपर है हिंदी का। उसके बाद सिक्स ऑफ मे को सोशियोलॉजी, सेवन्थ मई को केमिस्ट्री का पेपर है, और थर्टीन्थ ऑफ मे को इंग्लिश है, सेवनटीन मई को बिजनेस स्टडीज़ का पेपर है, एटीन्थ मई को ज्योग्राफी का पेपर है, ट्वेंटीथ मई को फिजिक्स का पेपर है, ट्वेंटी थर्ड मई को अकाउंट्स का पेपर है, और ट्वेंटी फोर्थ मई को पेपर है पॉलिटिकल साइंस का, और ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मे को होम साइंस का पेपर है, ट्वेंटी एट्थ मई को इकोनॉमिक्स का पेपर है, और थर्टीथ मई को बायोलॉजी का पेपर है, फर्स्ट ऑफ जून को एग्रीकल्चर का पेपर है जिन बच्चों ने सब्जेक्ट लिया हुआ है, सेकेंड ऑफ जून को पेपर है फिजिकल एजुकेशन का, और सेवन्थ ऑफ जून को पेपर है मैथमेटिक्स का, और टेंथ ऑफ जून को है पेपर हिस्ट्री का, तो थर्टीथ ऑफ जून को थर्टीन्थ ऑफ जून को है इंफॉर्मेटिक्स प्रैक्टिसेस का, और फोर्टीन जून को पेपर है संस्कृत का, और फिफ्टीन जून को पेपर है साइकोलॉजी का, और यहाँ पर आपके पेपर एंड हो जाते हैं। तो ये तो है ट्वेल्थ क्लास का एग्जाम शेड्यूल सेकंड टर्म के लिए, जो कि स्टार्टिंग आपकी सीबीएसई ने पहले आपको बता दिया ट्वेंटी सिक्स ऑफ अप्रैल से पेपर स्टार्ट होने हैं, लेकिन मेजर पेपर जो है वो ट्वेल्थ क्लास का फर्स्ट पेपर जो है वो सेकंड ऑफ मे को है। तो कमेंट करके मुझे बताएं कि आपको ये एग्जाम का जो शेड्यूल है ये पसंद आया नहीं आया, कहाँ पर किस बच्चे की छुट्टियाँ ज़्यादा हैं किसकी कम है, किसी को अगर ये लगता है कि ऐसा होना चाहिए तो अपने सजेशंस भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। अब हम बात करेंगे टेंथ क्लास के एग्जाम शेड्यूल की। गाइस टेंथ क्लास में थोड़े कम पेपर होते हैं, जल्दी पेपर खत्म होने वाले हैं, तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि कितने बच्चों को लगता है कि इस बार की जो एग्ज़ाम का जो शेड्यूल है वो टर्म वन के एग्ज़ाम शेड्यूल के कंपैरिजन में ज़्यादा बेटर है, मतलब यहाँ पर ज़्यादा टाइम आपको मिला है। तो टेंथ क्लास की अगर मैं बात करूँ तो फर्स्ट जो पेपर रहेगा वो आपका twenty six twenty seventh of April का है, ठीक है, ट्वेंटी सेवन्थ अप्रैल का पेपर है इंग्लिश का, बोथ इंग्लिश पेपर है लैंग्वेज और लिटरेचर का। उसके बाद है फाइव ऑफ मई, फिफ्थ मई को, ठीक है, पाँच मई को पेपर किस चीज़ का है, मैथ्स का पेपर है गाइज, मैथ्स का पेपर। आई होप कि छुट्टियाँ काफ़ी है, अच्छी तैयारी आप कर लेंगे। उसके बाद है सेवन्थ ऑफ मे को जो पेपर है वो एस के टी का है, संस्कृत का पेपर है। उसके बाद टेंथ मई को पेपर है आपका साइंस का। टेंथ मई को पेपर है साइंस का। उसके बाद है फोर्टीन ऑफ़ मई, चौदह मई को जो पेपर है वो आपका रहेगा एसएसटी का, सोशल स्टडीज़ का पेपर है। उसके बाद एटीन ऑफ़ मई को जो पेपर है वो है हिंदी का। और उसके बाद ट्वेंटी फोर्थ ऑफ़ मई को जो आपका पेपर रहेगा वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आईटी का पेपर है। और उसके बाद यहाँ पर आपके पेपर ओवर हो जाएँगे। तो this is the date sheet of class tenth term two के लिए। आई होप कि ये तो चीज़ें आपको समझ में आई गई होंगी। और एक बार फिर से वही बता दूं, रिजल्ट आपका कैसा भी आया हो तो ये जो आपके पास अपॉर्चुनिटी है इसको आपको ग्रैब करना है। यहाँ पर आपने अच्छे नंबर लेने हैं सो दैट आप टर्म वन के एग्जाम के जो भी आपके मार्क्स अच्छे नहीं रहे हैं उनको कवर कर सके। अगर आपको वीडियोज़ हमारी अच्छी लगती हैं तो आप इनको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को कर लें सब्सक्राइब। Thank you.